वैसे तो पुरुषों के शरीर में GARBHASHAY यानी कि यूटेरस नहीं होता, लेकिन जब बात घोटाले पर होती है तब वहाँ कोई लॉजिक काम नहीं करता है। और आपको जानकर यह हैरानी होगी कि आज से नौ साल पहले बिहार में पुरुषों के शरीर से GARBHASHAY निकालने के नाम पर करोड़ों का घोटाला हुआ। इस घोटाले में महिलाओं के शरीर से भी GARBHASHAY निकाला गया था, लेकिन पुरुषों का जिक्र मैंने इसलिए किया ताकि आप इस बात को समझ सकें कि लोग घोटाले के लिए किस स्तर तक उतर सकते हैं। उनके लिए प्रकृति का नियम भी उल्टा पड़ जाता है। बिहार में सन 2012 में हुआ यह GARBHASHAY घोटाला उन घोटालों में से एक है जिसमें बिहार का और उस समय के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जमकर बेइज्जती हुई। बिहार में कई ऐसे घोटाले हुए हैं जिससे बिहार शर्मसार हुआ है और उन्हीं में से एक है GARBHASHAY घोटाला। इसलिए आज आपको इसके बारे में सुनना चाहिए। नमस्ते, मेरा नाम अमन शर्मा है और आज के वीडियो में हम आपको बिहार में हुए इस GARBHASHAY घोटाले के बारे में बताएंगे। केंद्र सरकार राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत एक बीपीएल परिवार के हर एक पांच सदस्य को अधिकतम तीस हजार रुपये तक का इलाज देती है। इसके मुताबिक सरकार गरीबी रेखा से नीचे आने वाले लोगों के लिए स्वास्थ्य बीमा कार्ड जारी करती है और इसी के तहत गरीबों को इलाज करवाने के लिए पैसा मिलता है। यानी जितनी महिलाएं ऑपरेशन करवाकर GARBHASHAY निकलवाएंगी या फिर लोभ में आकर जितना GARBHASHAY निकाल दिया जाएगा उतना पैसा उनके लिए आएगा। और पैसे के इसी लालच में कई तरह की गड़बड़ी हुई। जो महिला पीठ दर्द की शिकायत लेकर आई उनका भी GARBHASHAY निकाल लिया गया और बिना निकाले या पुरुष के नाम पर भी इस योजना के पैसे मंगवाकर बीमा कंपनी और निजी और निजी नर्सिंग होम के मालिकों ने बांट लिया। और पैसे के इसी लालच में कई तरह की गड़बड़ी हुई। जो महिला पीठ दर्द का शिकायत लेकर आई उनका भी GARBHASHAY निकाल लिया गया और बिना निकाले या पुरुष के नाम पर भी इस, इस योजना के पैसे मंगवाकर बीमा कंपनी और निजी नर्सिंग होम के मालिकों ने बांट लिया। सबसे पहले समस्तीपुर के एक स्वास्थ्य कैंप के माध्यम से धांधली होने की बात सामने आई। समस्तीपुर के डीएम कुंदन कुमार ने एक विशेष कैंप लगवाया था जिसका मकसद था उन महिलाओं का जांच करना जिनका इलाज स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत हुआ था। इसके बाद पता चला कि कुल पचपन सौ महिलाओं के लिए GARBHASHAY का ऑपरेशन हुआ था जिसके लिए पैसे सरकार से लिए गए। इनमें वो महिलाएं भी शामिल थी जिनका GARBHASHAY पूरी तरीके से ठीक था और महज 20 साल की लड़कियों का भी GARBHASHAY निकालकर बीमा कंपनियों से पैसा लिया गया था। सरकार की योजना के तहत सबसे अधिक पैसा डॉक्टर को GARBHASHAY का ऑपरेशन करने पर ही मिलता है और ये रकम है दस हजार रुपया। इसके बाद छपरा में और फिर बिहार के अन्य जिलों में भी धांधली होने की सूचना मिली। सूचना मिलने के बाद जब जिले के डीएम ने जांच करवाया तब उन्हें इस धांधली की पुष्टि हुई और फिर जब कई जगहों से ऐसे मामले सामने आने लगे तब बिहार सरकार का ध्यान इस पर गया और फिर बिहार सरकार ने सभी जिलों में इस योजना को जांच करने के लिए आदेश दिया। जांच शुरू हुई तो जांच शुरू हुई तो पता चला कि निजी अस्पताल, सरकारी अस्पताल और बीमा कंपनियों ने मिलकर इस घोटाले को अंजाम दिया है। इस जांच में पता चला कि 2011 और 12 में कुल छियालीस हजार छह सौ नब्बे महिलाओं का GARBHASHAY निकाला गया था। इसमें कुल सत्रह हजार एक सौ उन्नीस मामलों की जांच हुई इसमें 703 सर्जरी ऐसा पाया गया जिनकी आवश्यकता नहीं थी। इसके अलावा 127 ऑपरेशन फर्जी तरीके से किए गए थे। इस मामले को लेकर कुल 33 निजी अस्पताल और 13 डॉक्टर के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाया गया था। सबसे अधिक 319 मामला समस्तीपुर से आया था। इसके अलावा सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, सहरसा, पूर्णिया और मधेपुरा समेत 10 जिलों में सबसे अधिक गड़बड़ी का मामला सामने आया। इतनी बड़ी धांधली के बाद इतनी बड़ी धांधली के बाद बिहार मानवाधिकार आयोग ने मामले को संज्ञान में लिया। इसके बाद आयोग के अध्यक्ष और उड़ीसा हाईकोर्ट के रिटायर्ड चीफ जस्टिस बिलाल नजकी और मनीलाल ने सुनवाई करते हुए कहा कि जिन महिलाओं का गलत तरीके से GARBHASHAY निकाला गया है उन्हें ढाई लाख रुपए का मुआवजा दिया जाए। इसमें भी दो श्रेणी में बांटा गया था। पहला श्रेणी उन महिलाओं का था जो 20 से 40 साल की थी, इन्हें ढाई लाख रुपया देने का बात कहा गया था और जो महिलाएं 40 से ऊपर थी उन्हें डेढ़ लाख रुपया मुआवजा देने के लिए कहा गया था। कुल 703 महिलाओं को मुआवजा देने की बात कही गई थी। हालांकि राज्य सरकार ने मानवाधिकार आयोग के आदेश को मानने से इनकार करते हुए ढाई लाख के बजाय पचास हजार रुपया देने का बात कहा था। मामले में राज्य सरकार ने तैंतीस डॉक्टरों को दोषी पाते हुए उनके खिलाफ मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में कार्रवाई करने की अनुशंसा की थी। इसके अलावा सत्रह निजी अस्पतालों की मान्यता को रद्द करने की बात भी कही गई थी। ये मामला कोर्ट में गया और फिर कोर्ट में ही रह गया। सन 2017 में जब तेज प्रताप यादव स्वास्थ्य मंत्री थे तब उन्होंने विधान परिषद में रजनीश कुमार और रामचंद्र भारती के सवाल पर कहा था कि इस घोटाले की पीड़ित महिलाओं को एक महीने के अंदर मुआवजा का भुगतान सरकार करेगी और इस मुआवजे की राशि को दोषी चिकित्सक और अस्पताल से वसूलने की बात भी कही गई थी, लेकिन इसके बाद भी अब तक मुआवजा नहीं मिला है। अगले साल पटना हाईकोर्ट ने भी डेढ़ महीने के अंदर मुआवजा देने का आदेश राज्य सरकार को दिया था और आज इस घोटाले के नौ साल बाद भी ना तो किसी पर कार्रवाई हुई है और ना ही किसी को मुआवजा मिला है। ये जांच अब तक चल रही है, लेकिन इस मामले पर कार्रवाई कब तक हो पाएगी ये कहना मुश्किल है। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।